गुड इवनिंग फ्रेंज्स, इस गीतो वीर कुरी लियर, फॉम दिवाइन तच पुने, आम अ थारो कार्ड रीदर, आज मैं सिहर आशी का वरिश्य, सिहर आशी का में मन्त कैसे जाएगा, वो आपको बताने वाले हूं थूरो टारो कार्ड्स, तारो कार्ड्स हमारा सब कॉ सबकॉंशिस रीद करते हैं, जो भी हमारे लाइफ में होने वाला है, पूरे लाइफ को हम लोग ब्लू स्केच, ब्लू प्रिंट बोलते हैं, वो ब्लू प्रिंट हमारे सबकॉंशिस में फीड रहता है, और हमारा सबकॉंशिस माइड उस ब्लू प्रिंट को पढ़ सकता है और tarot cards through our subconscious हमें answer करता है So, सेहर आशी का बविश्य कैसे चाहेगा? उनका promotion का time है Career में काफी progress दिख रहा है Business में काफी तरक्षी होगी बहुत अच्छे contacts बनेंगे बहुत अच्छे orders आपको मिलेंगे पैसा बढ़ने के full chances है और parents के तुरू, elders के तुरू भी आपको पैसा आ सकता है कोई old property बगर बेच के या कोई old property भी आपकी नाम भी की जा सकती है सेहर आशी के लिए Relationship के लिए भी time बहुत ही excellent है आप आपके partner के साथ के ही गूने जाएंगे जो unmarried लोग है वो travel करेंगे अपना partner find करेंगे या आपके partner आपको जूमते हुए आपके पास पहुंचेंगे So for relationship बहुत ही positive card है आपके health के लिए जितना आप खुश रहेंगे जितना आप celebrate करेंगे अपने friends के साथ, group के साथ उतनी हापकी health अच्छी रहेगी अपने आपको खुश रखें आपकी सिहत बहुत अच्छी होगी और spirituality में अगर आप कुछ अध्याग में कोर्स सीपते हो तो वो कोर्स आपकी लिए एक blessing होगा जो आपको throughout the life help करेगा आपको mother की health का तोड़ा सा खयार रखना है से राशी वालों को राथ को नीन प्रॉपर करनी है अगर आपको नीन मिनी आती है एक soft का packet लेना है उसे अपने तकिये के नीचे रखना है और देखना है कि नीन अच्छी आना स्टार्ट हो जाएगी कोई भी decision कुद नहीं लेना है किसी से advice लेके ही decisions लेने है और seniors का बहुत help मिलने वाला है elders का बहुत help मिलने वाला है जितना आप गर्ड चूड कर ट्राविल करेंगे उतना आपके लिए लखी है उतना आपको progress मिले है Thank you